एक ऐसा तीरत जो मनुख़दे अंदर है जनमान जनमांत्रां दे करमां दे पापां दे संसकारां दे मैल धुल जान दे जिसनों तुखारी बारामाद जदन गुरु नानक देवजी महराज इन फर्मान कर देने माघ पुनेत भई तीरत अंतर जाने असी अंत्रीव तीरत नो जान ले अंदर दे तीरत नो जान ले जो पापानू दो देन दे दुखानू मिटा देन दे कल कलेशनू मिटा दे पुरूबले कीते हुए कर्मा नू मिटा देंदा है दो देंदा है ओ केड़ा तीरत है सुनिये मनिये मन कीता बाव जो भोजन असी छकदे है उस दा जेड़ा भाग सड़े सरीर दिछ रह जान दा है खोन बन दा है ओ ही मास बन दा है ओ ही सरीर दी शक्ती बन दा है ओ ही इंद्रियां दी शक्ती बन दा है जो असी पड़ देंदा है सुन देंदा है जिसनू मन मन लेंदा है ओ मन दा हिस्सा बन जान दा है बाकी व्यरत चला जान दा है हवा चुट जानगा, सुनें हो या हवा चुट गया मैं एक दफ़ा फिर दो रहाँ है एही दलील है जो भोजन असी खांदे हैं उस दा जेड़ा भाग सड़े शरीर दिछ रह जानदे है ओही खून है, ओही मिंज है ओही मास है, ओही शरीर दी शक्ती है शरीर भोजन दा विकास है माँ बाप दा खादावया भोजन रकद बिंद मनुखी बच्चा रकद बिंद दा मेल है फिर इदुद पीरे भोजन दा विकास इशरीर है इतन है भोजन दा विकास है ना बच्चे नो दुद पिलाओ विकास नहीं होगेगा ना बंदा भोजन चके नहीं जी सकेगा इज़ केंदेने शरीर है भोजन बाबा फरीद इज़ केंदेने साड़े त्रेमन दे हुरी चले पाणी अन बाबा फरीद इती अन पाणी दा पुतल है मैं अन दा त्यागियां अन दा त्यागियां ऐसा कोई नारा लावे कबीर केंदर बस एही पकंडी है अन छोड करेपा खंड ना सोहागन ना ओरंड शिरी कबीर क्योंकि तन इती है भोजन दा पुतला अन नहीं खाएंदा कुछ होर खाएंगा कुछ होर पियेंगा तन दा विकास भोजन दा विकास है तन दी होंद भोजन दी होंद केड़ा भोजन जो खादा होया सरीर दे विच रहे गए ओही खोन बनदा है ओही मेंज बनदा है ओही मास बनदा है सत संग दिच जोवसी सुन देया जिसनों मन मन लेंदा है ओही सड़े मन दा हिस्सा बनदा है बाकी नहीं बनदा बाकी सुने आओया हवा जोड़ गया बाकी सुने आओया बार रह गया बाकी सुने आओया साड़े लई कोई लाब कारी ना होया क्योंकि मन ने ते मन लेंदा हिस्सा नहीं बने बने या हो जनखेंदे आ उसदा जेडा भाग सरीर दिच रहे जंदे ओही खौन है और कुछ भी हौन नığını है ओही खौन है ओही चरबी है ओही मास है ओही शरीर दितवनाई है यह शक्ति है जो असी सुन दे आ जो जो सुन दे आ जिसनों मन मन लेंदा है ओ साड़े मन दा हिस्सा बन दा है बाकी नहीं बन दा नहीं बन दा बाकी सुने आओ या हवा चोड़ गया अक्सर मनुक कह देंदा है सुने आते है पर की करिये मन नहीं मन दा अक्सर कह देंदा है वेखे आते है मन नहीं मन्दा पड़े आते है मन नहीं मन्दा तो फिर पड़े आवया मन्दा हिस्सा नहीं बनेगा क्योंकि मन मन्दा नहीं धर्म दी पहली साधना सुनन ते खड़िये सुनिये, मनिये, मन की इताब इनू उपनिष्टां दे रिशी इज केनने सुत्वा धर्मंग विजाना थी सरवन करने से ही धर्म की प्राप्ति है इंज कहिन देना सुनना मोल है धन्य गुरु नानिक देव जी महराज नो इस देते चार पौडियां उचारन करने आप एगा सुनिये, सिद्ध, पेर, सुनना थ किसे ने सुनेया, सुनेया या मन लेया सिद्ध बन गया नात बन गया सुनिये सिद्ध पीर सुनात कोई पीर बन गया कोई संत बन गया सुनंदी इतनी वड़ी मेंमा एक पोड़ी नहीं चार और हर पोड़ी दिछ नमे तो नमे रूप दितने सुनिये इसर बर्मा इंद सुनिये मौकसला हनमन सुन सुन के कोई ब्रह्मे जैसा विदवान बने सुन सुन के ही कोई सतो गुणी विश्नू बने सुन सुन के ही कोई भोला शंकर बने शिवजी बने सारी ए उच पद्वियां धरम दियां सुनन पे खड़ियन सुनिये सत संतोख गयान किस्ते ने सुनेया है मन ले ओही सत बनेया है उच्चा चरण बन गया है ओही संतोख बन गया है ओही सबर बन गया उस सुनन ने इतना पवित्र कर देता है कि अठाट तीरतिस्तों कुरवान कीते जा सकते सदगे कीते जा सकते फिर चौथी जिकेंदे सुनिये सरा गुनाखेगा सुनिये सेखपीर पाथ्षा सुनिये अंधे पावेरा सुनिये हाथ होवे असगाव इन नतरे जानवाला सागर जेनों अभूर करना बड़ा आउक है एक हाथ जैसा रह जानदे सुनन नाल मनुक अभूर कर देंदा पार हो जानदा बाउसागर तो पार हो जानदा सारे पाप मिट जानदे सारे दुख मिट जानदे सदीवी अनंद दी प्राप्ति हो जान दिये नानिक भगतां सदा विगास सुनिये दूख पाप का नास केड़ा सुने हो या जिनों मन ले मैं हुन फिर दो रावाँ ते अगे चला जो भोजन असी छख दे है उस दा जेड़ा भाग साड़े सरीर दिच रह जान दा है ओही सरीर दा हिस्सा बनदा है खोन बनके, मास बनके चर्बी बनके, हडियां बनके इंद्रियां दी शक्ती बनके शरीर दा विकास शरीर दी होंद भोजन दी होंद है भोजन दा विकास है जो असी सुन दे हैं पढ़ दे हैं मन मन लेंदा है जिसनों, उही साटे मन्दा हिसा बन्दा है। सुने आओ या अगर मने आए तो इसे न हो जाएगा। सुनियां हो या अगर मने आए तो यह गैनी हो जाएगा, सुनियां हो या अगर मने आए तो युदे सारे दुख ते पाप ना सुजानगे, और सदीवी अनंदी प्राप्ती हो जाएगे, सुनन वास्ते कबूल करना पैगा, मैं कुछ नहीं जानना चांदा, और मैं सुनना चा दित्ता गुरुनानिक ने सिख सिख तो मुराद की मैं सिखना है, मैं नहीं जानदा कुछ भी नहीं जानदा इस तों ज्यादा निर्मान शबद होर कोई नहीं है मैं कुछ भी नहीं जानदा कुछ भी नहीं जानदा जानना जानना सिखना जानना और ए भाव मरदे दम तक बने आ रहा है क्योंकि जीवन बड़ा छोटा है जानन नो बहुत कुछ है बहुत कुछ है अगर गौर नाल देखी है धन गुरु गरंसाव जी दी सारी बाणी अगम्मे सागर मनुख नो बड़े मुश्किल नाल के दरे दो चार शब्दां दी जीवन भर दिच के दरे समझ आ जायते आ जाया फिर दस्म गरंथ है भाई गुर्दास जीदियां वारान है बवंजा कवियांदियां रचनावान है कवी संपोग सिंग जीदा गुरु परताब सूरज गरंथ है इतना वड़ा खजाना है इती कोई खोले प्योदा देका खोल डिट्ठा खजाना ता मेरे मन भयान दाना नहीं खोले है बहुत कुछ है स्याने अनभवी पुर्ष के दिन कोई भी मनक जिस मजब दिच पैदा होया है अपने धरम दे सारे ग्रंथां दा अधैन नहीं कर सकदा नहीं कर सकदा बहुत कुछ है बड़ा पसा रहा है बहुत वड़ा पसा रहा है तो मेरे स्वासे सद्गुर ने निर्मान शबद दे दिता सिक तू सिखन है सिखन दा भाव लेके या मैं सिखन है और सिखन लेते सुनना है पहले सुनने है इस सवस्ते सिख तो ज्यादा निर्मान अवस्ता हो और कोई ने हंकारी सिख होई नहीं सकदा जिड़ाय दावा करदे मैं सब कुछ जानना पता है मैंनो की है गुर्मत मैं जानना यह कुछ भी होवे कम से कम सिख नहीं है सिख जो मर्दे दम तक ए भावना रखे मैं सिखन और मैं कुछ नहीं जानदा जानन नू बहुत कुछ है सिखन नू बहुत कुछ है जीवन बहुत चोट है इस स्वास्ते चुंके ए यूग कल जुग देच किसे यूग देच काम पर दान होंदा है किसे देच लोग परदान होंदा है इस यूग देच हंकार परदाने साहिब केंदने हों मैं रोग मानक को दीना यह परदान है बड़ा परदान है आहं मैं हां दूजा नहीं है तो हंकारी सिख नहीं हो सकदा पामे सिख दिखाई देंदा सिख नहीं है सिख दाते मतलबे मैं सिखना जानना मैंनो कुछ नहीं आम दा मैं कुछ नहीं जानना कम से कम हे प्रभू मैं तेरे बारे कुछ भी नहीं जानना कम से कम हे गुरू मैं तेरे बारे कुछ भी नहीं जानना मैं जानना चानना मैं सिखना चानना इतना गहरा भाव हो वे तो सिख भी लेगा बड़ा निर्मान शबद है धन गुरु नानिक देव जी महराजी के इन ने इकना नादना बे गेरस रसकसना जानंत इस सलोक दा खुलासे करन पर पहले में इतना अर्ज करते हैं धन गुरु नानिक देव जी महराज ने अपनी पर चार भेरी किर्तन दे राही अरंब की थी किसे नो समझाना है गा के और गाया या शबद अगले नो इतना मतासर कर देंदा सी जोक जन देस किसे किसे नो विचार न कीर्तन तो बाद धन गुरु अर्जन देव जी महराज ने पजमे गुर्णानिक ने सोचे हर मनुकदी कीर्तन तक पहुँच नहीं होंदी नहीं होंदी एवी मैज करते तो कथा दी परंपरा चले धन गुरु अर्जन देव जी महराज पहले आप कठा कर देसे न पिर बाई गुरदास जी ने अरंब की दी 66 पाधशाद गुरुहरुख बिनसाफ जी मारा जित्ते बीठ के कठा कर दे रहाए उनुन विबेक सर कहें दे रहा बिबेक दा मतलब इ गान गान दे दे रहाए कठा कर दे रहाए इस तरह कथा दी परंपरा अरंब होई सिखनो विचारां दे रहा है निरंकार नल जोड़ना विचारां दे रहा है करतार दी सोज बोज कराने सिखनो अपने विरासत दा अपने इतिहास दा ते आले द्वाले दे इतिहास दा भी बहुत होवे गुरु हर्ग बिन साब जी महराज ने डाड़े सिंगा नो जनम देता पहला डाड़े अबदुल्ला से मुसल्मान से पहला कीरतनिया मरदाना से मुसल्मान से अब दुल्ला सिख इतिहास नो जंगी तरस्दियां धुना देते बीर रस्देच गा के संगतां दे सामने सुननदा उंदा सी उस तो इडाड़ी सिंग चले इतिहास नो कवता देच ब्यान करना दस्वें गुरु नानिक दा जमाना आया सिख नू साहत दिवी समझ होवे कलादा भी बहुत होवे तो धन गुरु गोविन सिंग जी मारा अपने नाल भुवंजा कभी रख दे सन जगा जगा कभी समेलन उकरन दे सन जद्वी किसेदा हिर्दा प्रभूनाल जुडजन्द है उदे अंदर कुछ कॉमल कला प्रगट होंदी है संगीत सब तो कॉमल कला है कवता सब तो कॉमल कला है फिर चितर कला है मूर्ती कला है अवतारां दी पैचान ही कला करके होंदी इसी भई ये दे अंदर कला कितने है ये दो कला अवतार है चार कला अवतार है ये अठ कला अवतार है ये सोला कला अवतार सोला कला स्री कृशन दिछ मंदर कोई अंसा अवतार है अंसमातर है कोई पूरण अवतार है धनगुर वरजन देव जी माराज इन्ज केंदेने सोला कला संपूरन फलेया अनंत कला हुई ठाकर चड़ेया ओ जिड़ा ठाकर है परमात्मा है तू सर्ब कला का गयता ओ सारे कला दा गयनी है और किसे नू कला प्रापत होंदी उस महान कलाकार तो प्रापत होंदी उसनाल जुड़के प्रापत होंदी ओ जिड़ा कला होंदी संगीत जड़ अंदरों जनम लेंदा है ओ जिड़ा सिखना होंदा है ओ दे जिड़ जन्द जान नहीं होंदी यह भी मैर्ज कर दें कवता जड़ी अंदरों जनम लेंदी उदे जिन्द जानों दिये बड़ा मुतासर कर दिये बड़ा प्रभावत कर दिये राबेंदर नाट टे गौर केंदे सन जिस बंदे नू मासूम बच्चे नहीं चंगे लगदे फोल नहीं चंगे लगदे संगीत नहीं चंगा लगदा कवता नहीं चंगी लग दी केंदा में मन दाई नहीं उस बंदे कुल दिल होवेगा कोई पत्थर होवेगा उस बंदे कुल दिमाग होवेगा केंदा नहीं पत्थर होवेगा ये मनुख नहीं होवेगा पत्थर होवेगा संगीत चंगा ही नहीं लग दा कवता चंगी नहीं लग दे फुल चंगे नहीं लग दे मासूम बच्चे चंगे नहीं लग दे रबेंदर नाट्टे गोर क्योंकि कवी सी कवी सी धनगुरु गोबिन सिंग जी महाराजते अपनी बहुत सारी बानी दुते अपने आपनों कभी करके गे कर देने कभी ओ बाच बेंती जो भई इक कभी दे बोल धनगुर नानिक इंज कहें देने नानिक सायर एव कहता है सच्चे परवर्दे गारा इजो नानिक कह रहे है नानिक शायर कह रहे है शायरी जो रख रहे है उर्दुच कहे लो शायरी इंदीच कहे लो कवता उनकवी दो तरह दें उन्देने महान कला कारनाल सुन सुन के सुर्थ जुड गई है अंदरों कला ने जनम ले है कवता ने जनम ले ले संगीत ने जनम ले ले अलोरा अजन्ता गुफावां दिच जो चित्र बढाये गएने यह उन्ना जुड़े होई कला काराने बढाये ने दुनिया भरतों चित्र कार पौँच देने अजन्ता दिच एक तस्वीर दी नकल करना ओ तस्वीर है तुसी सामने देखो ते मुस्कुरंदी होई है और खबे पासे आजाओ बड़ी गंबीर है बहुत गंबीर है और सज्जे पासे आजाओ समाधी लिन दिखाई देंदी तस्वीर एक कोई है एक कोई तस्वीर दे तिन रूप दिखाई देने पहलो बदलन दुनिया भर तो आर्टिस्ट उत्वे पहुंच देने किमें बढ़ाई गई पामें दो हजार साल बढ़ाई गई पर अज भी जिन्दा है जिन्दगी दे रही है किसे ऐसे चित्रकार देंदरों निकली है जिदी चित्रकलादिच जान सी जिन्दगी सी किसे तो सिखेया नहीं सी पर मातमानल जुड़के कला उस देंदरों प्रगटोई सी बहुत विक्षूसन उसे ने बढ़ाई सी मैं भी जिस दिन देखी है हैरान होया मैं कहाद दोगी खबे पासे देख देया कुछ होर दिखाई देंदिए सज्जे पासे देखी ये थे कुछ होर सामने देखी ये थे कुछ होर सारी दुनिया दे चोटी दे चित्रकार उत्थे पॉंच देने नकल कर देना बेठे हों देना बनंदे पे हों देना सिखन दी कोशिश पे कर देना पर जिसने बनाई है उसने किसे तो नहीं सिखी सी ओधे अंदरों प्रगट होई सी ओधे अंदरों प्रगट होई सी तान सैंदा संगीत सुनके एक दिन अकबर कहिंदे तू इतना मधुर गाउंद है साड़ी सुर्थ गवाजन दिये लेना हो जनने तैथों भी कोई चंगा गाउंद है तान सेन कहिंद है कौन बिंदरा बंदे चिक जुगी चरहिंद है हर दास स्वामी हरी दास उतनों सिखे आसे उतनों सिखे आसे अकबर कहिंद है फिर मैं उसनों सुन पता है तान सेन ने किया किया मैं तेरे दरवार दिच आके तैनों सुना सकदा उनों सुनना है ते उतने दरवार दिच तैनों जाना पर पर ओ रोज नहीं गांदा जिस दिन उस दे अंदरों संगीत फुट दाया उस दिन गांदा उस दिन गांदा केंदे ने उस दे बहुत सारे सादुआन यां कुटियां सना वकद दा बादशा पड़ो से जाके ठेहरे है गुमना मतरी के नाल तान से नाल तिन दिन ते इंतिजार कीता सबर दा पैमाना ओ लबरेज होया होखा होया भई हाद दो गया तिन दिन हो गया और किन ना सबर करिए एक दिन अमरत वेले कन्नाच आवाज भई अकबर स्कुटिया दे कौल चले आ गया जिन्दगी च पहली दफ़ा अकबर नो पता चले आ कि रुहानी अनंद की होंदर रुहानी रस की होंदर जुगी दिच आके है अकबर तान सेन नो केंद है तू इस तरह कदी नहीं गाया तेरे संगीत ने ते इतनी गैराई नाल सानू कदी नहीं छोया पता है तान सेन ने की आ किया बादशा सलामत असी गांदे या तेरे वास्ते ओ गांदा है बादशाहां दे बादशाह प्रमातमा वास्ते तेरे वास्ते नहीं गांदा उदा गाया हो या ते मेरा गाया है बराबर किस तरह होवेगा मैं तेनो खुशकरन वास्ते गांदा हो प्रमातमा वास्ते गांदा हो दे अंदरो संगीत फुट दा है मैं संगीत नो जनम देना मैं सिखे है ते गामना ओ ते जरने दा पानिये फुटे है ते निकलता है मैं ते खूदा पानिये डोलनाल कड़ना पेंदा मैनत करके कड़ना पेंदा ओ ते जरने दा बाव है बराबर किस तरह हो सकता है जद कुई उस महान कला कारनल जुड़ जान दे अंदरों कवता फुट दी अंदरों संगीत निकल दे तरह तरह दी कला निकल दिये सारियां कला देच दो कला बहुत कॉमल मनियांगे इन संगीत ते कवता धन गुर नानिक देवजी महाराजी केंदने एक ना नाद ना बेद गेरस रसकस ना जाननत एक ऐसे ने नाद संगीत दी कोई सोज ने कोई मस ने बेद रब्वी ग्यान रब्वी विद्ध्यादी कोई समझ ने कुछ भी पता ने इकना शब्द ना सुर्थ अक्षर का एव ना लहंद इकना नाद ना बेद गेरस रसकस ना जाननत इकना शब्द ना सुर्थ अक्षर सर अक्षर का बेव ना लहंद कुछ अक्षर दा बोध ने उस परमातमा दा कुछ संगीत दी समझ ने कवता दा बोध ने लेकन कईने नसीब बहुत कुछ जान देयां बहुत कुछ जान देयां और गुर्णानिक देव जी केने नानिक ते नर असल खर जो विंगुण गरत करन्द ना कवता जान दै, ना शायरी नो जान दै, ना संगीत नो जान दै, ना रभी विचार नो जान दै, तो फिर दावा है, मैंनो सब कुछ पता है, माराज कहिंदे ना असली खोते ना नू कहिंदे ऐसा किया है धन गुर्णानिक देव जिने क्यों भावक मनुक शरधालो मनुक सरोता होंदा है और कला दे नेड़े चला जानदा है यह भी मैं अर्ज करते हैं नेड़े चला जानदा है हकीकत है यह बहुत वड़ी सचाई है आज दुनिया बहुत बार मुखी हो गई है अंतर मुखी होना बहुत होख है एक दफ़ा में फिर दो रादेया ताकि गल पूरी पकड़ दे चाजाए जो भोजन असी खानदे है उस दा जेड़ा भाग सड़े अंदर रह जानदा है ओही खून बनदा है ओही मास बनदा है ओही सरीर्दी शक्ती बनदा है गुरूदा शब्द सत्संग दिजो असी सुन देयां कथा कीर्तन जो असी सुन देयां जो साड़े मन दिच रह जानदा है ओही साड़े मन दा हिस्सा बनदा है कि मन दा हिस्सा बनके पहले भरोसा बनदा है फिर भावना बनदा है भगती बनदा है सने ते सारे यां देंदर है उते सारे मनुक सने ते सारे यां देंदर है गुरू कुल पदार थां दी मंग एक गुरू नाल सने है प्रेम भी नहीं है अपनी तो छोटे दी तरफ प्यार दी धारा जो जां दी उसनो सने कहें देने बराबरी दी तरफ जान दी ये तो प्रेम कहें देना है अगर ये गेरा सरोता है तो इस दिन दर प्रेम पैदा हो जाएगा मनुख इस अवस्ता तक पौँश सके गुरु घर ने चार तरह दी कोशिश की थी कीरतन का था टाड़ी पर संगा दे रहें इतियास दी जानकारी करा के मनुखन दे अंदर जाग लाने और धन गुरु गौविन सिंग जी माहराज ने कभी दरबारानों जन्म देता धन गुरु अरजन देव जी माहराज के देने ये परी पूरण प्रमात्मा कई कोड कविकाब विचारे करदेने तेरे कई विचार कवता दे रहें शायरी दे रहें सस्कृत दा लवज है रिशी ते रिशी दे अर्थने कभी ये जिनने बगता दी बाणी रिशी मुनिया दी बाणी है रिशी मुनिय कठा शवद क्यों कहने है जेना दा मन चुप कर गया है मौन कर धारन कर गया है रिशी उने दे अंदरो कला फुटेगी कुछ न कुछ फुटेगा पावे खड़ी ते बैठके कपड़े बुण दाए इस कबीर दे अंदरो संगीत भी निकलेगा गीत भी निकलेगा बामे चौक देच बैठके रवदास जुतियां गंड़ा है गुस्ताखी माव क्योंके स्वें अपने आप उनु चमार केंदेने तो इस चमार दें दरो संगीत भी भी पुटेगा सारी बाणी गीत देचे संगीत देचे ठीक केंदेने राबें दर नाट टें गवर जेनु संगीत चंगा नहीं लगदा कवता चंगी नहीं लग दी उख केंदा इसनो मनुख कहन दी लोड किये इदे कुल दिल नहीं होवेगा पत्थर होवेगा इदे कुल दिमाग नहीं होवेगा पत्थर होवेगा वह में एहले इसलाम देश संगीत दी मुमानियत है लेकिन मुहम्मद साब दे अंदरों कुरान दिया आईता निकलियाने संगीत देच राख देच निकलियान जड़ भी कोई कुरान दी तलावत कर रहे हूंदा है यकिन ज़नों संगीत तपक देच जड़ कोई मुणारे देचड़के मौलबी बांग देंदा है संगीत तपक दें अमीर खुसरो इसनुएंज केंदा है छुप गए वो साज हस्ती चेड़ कर अब तो बस आवाज ही आवाज है ए प्रभू तेरे एक नूर दी जलक मिली सी होते खो गई पर तेरी आवाज में सुन रहे है संगीत मही है तेरी आवाज गेत है तेरी आवाज संगीत है लवज उत्थे रू है रू दी आवाज गेत है संगीत है ए प्रभू ए तेरी आवाज है गेत संगीत धन गुर नानिक देव जी माराजी केने ने इक ना नाद ना बेद गेरस रसकस ना जाडन नाद भी समझी नहीं धन गुरु नानिक देव जी महराज केंदने विस्माद नाद ये प्रभु में संगीत सुनके है विस्माद में हो जाना आवाज दिच इतनी लेबत आवाज दिच इतनी कशिश इतनी लेबत आवाज तर्तीब दे चोजाए संगीत बन जान दिया अखर तर्तीब दे चोजान कवता बन जान दिया शैरी बन जान दिया कवी नू रिशी आखे आगे रिशी कवी है कवी रिशी है अंतरा की है रिशी जिदी जिन्दगी दे चानना हो गया सूर्ज उदे हो गया है परकाष्ट हो गया है कभी जिदी जिन्दी चांदना कदी कदी इस्तरा होंदा है जिमें अंधेरे जिबिजली चमक दिये जदो बिजली चमक दिये उस दे अंदरों भी कुछ गीत जनम लेंदे उस दरे अंदरों भी कोई राग जनम लेंदा है उस वक तो रिशी जैसा होंदा है पर जैसे चमक दिए बिजली छुप जान दिए बंद हो जान दिए फिर अंदे रिच कभी कई दफा आम मनुक खाना लोगी थले जीम दा है यह भी मैस कर दे हो सक्दा है आम मनुक कुछ नेतकतारा रख़दा हो वेख कैसे नेतकता दी पालना नहीं करदा समाज दे तल ते जीडी नेतकता है आम kभी शैर उस दी भी पालना नहीं करदा पता है क्यों जिस वक्त तो बिजली चमक द्ये रोशनी एंदियो बडियां बुलंदिया नो देख लेंदे बडियां उचाईया नो देख लेंदे और जvietो चलक जोपदी है उजड़ी झलक उसनों मिल दी है समाज दी ने तक ता नालों बड़ी उच्छी है बड़ी उच्छी है जैसे ओ जलक उस दे को लचली जान दी है समाज दी ने तकता भी उसनों बेमेनी देस दी अपनी जिन्दगी भी बेमेनी देस दी है इस वास्ते अक्सर शायर लोग कवी लोग शराब दे डुब जान दे रहा हैरानगी हों दी है ऐसा क्यों ओ रिशी होंदे ने किसे वकत किसे पल हर वकत नहीं होंदे पर जो हर वकत जिस दी जिन्दगी चानना बने होया है उसनों रिशी आखे अगे अवतारी पुर्ष बड़े बड़े संत जन भगत जन पर मातमा उना दे अंदरों प्रगट होया है गीत बनके संगीत बनके पर जिना जिना कभी शायरां दी जिन्दगी च किसे वकत बिजली चमकी उस रोशनी च जो कुछ होना को प्रगट होया है बहुत कुछ ले आ जा सकता उसनों बड़ा कुछ ले आ जा सकता इस तरह दे कभी हर कौम दे चोएगा तिन कभीयानों मुशाबियत दिती जैंदी है भाई साब भाई वीर सिंग डॉक्टर मुहम्मद इकबाल और राबिंदर नार्ट टेगोर के इने बराबरी पदर देने एक कोई पदर देने टेगोर संस्कृत बंगाली ते ब्रिज भाषा हिंदी दे कभी है एकबाल उर्दु फार्सी दे कभी ने पाईसा बाईवीर सिंग पंजाबी दे कभी ने पर तिन ओ कभी ने जो रिशी होन दी अवस्ता दिछ खडे ने उथे पैर रखे है उना ने इही कारण है कि उना दिया नजमा उना दिया रचनामा पुराणिया नहीं आउँ दिया नमिंता बणी होई है रस बणी होई है क्योंकि आईया उस्तों ने जो नितनमा साहिब मेरा नीतनमा सदा सदा दा था इस तरह दे कभी सम द्रिष्ट हो जान देने सुनिये मनिये सुन रहे है ते मनने मन ले है मन दा हिसा बनेगा नहीं ते नहीं सुने हो या पामे सारी जिन्दगी सुने है ते पामे सारी जिन्दगी पाट कीता है मनने नहीं मनने है वो मन्दा हिसाई नहीं बने है भामे एक पंगती जिन्दगी नो रोशन कर सकती है एक कोई शबद सज्जन ठगने सुनेया सी केवल गुर्णाने को एक कोई शबद अंदर दी सारी मेल दो लगई पर वाकई सरोता सरोता सिक बन सकता है दूजा नहीं सुन ना है कोई सुन सकते है कोई सुनेगा मैं कुछ नहीं जानुदा मैं कुछ नहीं जानुदा कुछ वी नहीं जानुदा मैं सिखना चानना तो सिखन दी शेली सुनन तो रंभवे गुरूनु सुनन नहीं गुरू सुनन दविशे अगरे सुन रहे है वाकई सुन रहे है और इस दे मन ने सुन के मन लेया जिननी सुन के मनेया हो तिन बल हारे जाओ महराज के दिन में सदके जाना हुना तो सुन के मनेया है तो मन दा हिस्सा बन जाएगा भरोसा बच जाएगा भरोसा सुन के ही बन दा है उन मैं अर्ज करा उस तो विरोधी कुछ सुन के अगर ओ मन ले आए तो भरोसा तूटवी सकदा है दस साल कथा सुन रहे आसी किसे कुल उस तो विपरीत सुन ले आ भरोसा तूटवी सकदा है दस साल तो कीरतन सुन रहे आसी गुर्बानी सुन रहे हैं सी तो सुन देया मन के भरोसा बन गया हाँ प्रभू है भरोसा बन गया यह भरोसा तुट सकता है इस भरोसे नो कोई डुलाए मान कर सकता है कोई प्रबल दलील नाल उस तो प्रीत गल आख देवे ते उस दा मन मन लवे भरोसा टुट जानदाть बड़े-बड़े यांदे भरोसे टुट जानदाть अगर किसेनों सुनके भरोसा नहीं टुटेया हो सकते संसार दा कोई गेरा दुख भरोसे नों तोड़ के रख़दे किस तरह रब नुमन दे ही नहीं किस तरह रब हो सकता है प्रमातमा किस तरह हो सकता है एन्ना दुख एन्ना दुख बुरुसा तोड़न वास्ते हजारां सादन बार मवजूद नहीं बुरुसा जोड़न वास्ते जो केबल सत्संग है और कुछ भी नहीं केबल गुरू नू सुनना बरोसा टुट सकता है पर बार बार सुनेया वया जो मनेया गया है मन के जो भरोसा बनेया है ते भरोसा बन के भावना बन गया है बगती बन गया है अगर किसे ने इस दे टुकडे की ते यह उदे विच भी प्रमात्मानों वेखेगा जो दी से सो तेरा रूप करके हो जाएगा समद्रिष्ट हो जाएगा जैसे भगवान समद्रिष्ट है भगत समद्रिष्ट हो जाएगा समद्रिष्टी पैचान है कि इदा सुने आवया मन तो अग्ये लंके भरोसे तो अग्ये लंके भावना बनगे भगत है पंडत सूर चतर पत राजा भगत बराबर और न कोई भगत दी बराबरी कोई नहीं कर सकदा क्यों भगत भगवान जैसे है भगत प्रमात्मा जैसे है भगत इश्वर जैसे है समद्रिष्ट हो जाना है उदली सब कुछ इश्वर में ही हो जाना है ये विशंसार तुम देख दे हर का रूप है हर रूप नदरी आया तरा तरा दे वितक्रियां दिच जीन वाले मनुख हो सकद है अजे भरोसे च भी ने जीर अजे सुनियोई बाणी मन दा इसा नहीं बनी सरोते भी नहीं है सुनिये मनिये मन कीता भाव भावना सुन के जिसदी बन गई है सुन के जिसदा भरोसा बन गई है खत्रे छै भरोसा टूट भी सकद है कोई तोड के रख देगा और मैं इस जिन्दगी दे अंदाजन चैलीस से तालीस साल हो गए ने मैंनों कथा कर दे मैं चंगे चंगे बंदे देखे जिना दे बरोसे तुट गए गुरू तो बरोसे तुट गए गुरद्वारे तो बरोसे तुट गए परमात्मा तो बरोसे तुट गए कहियां देते बहुत छोटी छोटी गलते भी तूटे पिछले साल दी गल कैलिफोर्नियाच एक सज्जन ने एक हैंड़ पार्ट रखाया और तिन्ने दिन गुर्दवारे बड़ी रहनक दो हालसन एक दिछ पार्ट चलदारे एक दिछ कथा किर्तन चलदार चवी घंटे लंगर चलदारे एक गुर्दवारे दिछ जो कुछ चाहिदा सी उसने पुछाया और बहुत कुछ नमा बना देता उन्हें अथा उत्थे दान दीता बड़ी उस दी मेमा भी होई दास वक वक शेरां तो विचरदा होया जड़ फरीमांट पहुँचे है सुते से तो उत्थे उस्दा मिलना हो गया एक अंदाजे दे मताबक मैं ही ना हो गया थी दास लोस अंजलेस होर कई शेरां तो के उत्थे पहुँचे है मैंनो कें लगा अपना तेहुण यकेन नहीं रह गया गल खत्म मैं के हदो गई हजारां डालर उस दिन आके खर्च की तेन तुसी पांडे नमे बनाए कारपेड नमा तुसी बिचा देता इतनी राउनक पाठियां नो तुसी खुली माया देते लंगर तुसी ओ चला है जो व्याशादियां दे शलसला नहीं बनदा गल की हो गई केले के मखिएंजी आपा मुकदमी चाहर गया है साठ्न आ निष्चा तुड़ गया परोसा ही तुड़ गया एननी जयां गल न तुड़ गया जिस दा भरोसा बजे है खत्रिच है कोई तोड़ के रख सकता है कोई दुक परोसे नो तोड़ के रख दे कोई लेक्चरार कोई कथाकार उस तो विपरीत गल कहके परमातमा दे भरोसे नो तोड़ के रख सकता है और भरोसे तूट दे मैं देखे ने एवी मैं अर्ज करते हैं उपने आपने खत्रिश समझे जिन्ने चिर तक भरोसा भावना नहीं बनदा भगती नहीं बनदा भगत दा भरोसा नहीं तूट दा भगत भगवान दा रूप हो जान दा बूंद सागर हो जाएंदिया हुण जो है उदा वरोसा तुटे होते आप परमात्मा वरगा हो गया हर वक्त महा रस महा नंद उस दी दुनिय अच्छ उगीत दा रूप हो गया संगीत दा रूप हो गया अनंद दा रूप हो गया ग्यान दा रूप हो गया और सम्द रिष्ट हो गया उन्ट जिते तक वेखदा है परमात्मा नो वेखदा है और जिते तक सुन दा है जो बोलत है मिरे गमीन पंखे रू सो बिन हर जापत है नहीं हो ये प्रभू जितने पंची पै बोल देन सब तेरी आवास उन्टे में नोई जितने लिखदा है एवी तेनुई जपदा है पैने हो रू कुछ ने इस सारियां आवाजां है प्रभू ये देच्वीत हो है इस सारे रूप ये देच्वीत हो है ए अवस्ता बन जाने गुरुनानिक देव जी महाराजी के देव जो बोलत है मरे गमेन पंखेरू सो बिन हर जापत है ने हो धन गुरु गोविन सिंग जी महाराजी मैं समद्रिष्टी ठोड़े सामड़े रखां ति समापती करन समाओ गया महाराजी के देव जो बोलत है कत्तों हूं सुचेत होई के चेतना को चार कियो कत्तों हूं अचेंत होई के सोवत अचेतो सिरी मकवाग पातशाई दस्मी अकाल उस्तत ही प्रभू किदरेती तु बड़ा सावधान सुचेत है बड़ा सियान है कत्तों सुचेत होई के चेतना को चार कियो तु अपनी चेतनानु चार के दिन बड़े सुंदर बड़े सोने सोने गुणा नल सवारे है कत्तों अचेंत होई के सोवत अचेतो किदरे तु बिल्कुल मूड अचेत कुछ भी नहीं जान दा हैरान गी है कत्तों बिखारी होई के मांगत फिरत वेक कहुं महादान होई के मांगेो धन देतो एक दाते एक बेखारी जी सब तेरे चोज विडाना गुरु रामदा एक चोजी पात्षा किदरे तू दाता बने आए किदरे बिखारी जी सब तेरे ही चोजन समद्रिष्टी गौबिन सिंग जी माराथ क्योंकि दस्वें पात्षा मों बहुत घट समझे आगे हैं बहुत घट पड़े आगे हैं बहुत घट सुने आगे हैं एस वास्ते में थोड़े सामड़े रख़ता प्यां सिंगापूर विच एक सजण सिंधी में नो केंड लगा गुर्णानिक बड़े मीठे गुरु हैं गुरु गोबिन सिंग गुरु तो हैं पर बड़े कड़वे हैं बहुत कड़वे हैं अमारा ताल में नहीं बैठता शिद्धे लगा थे में नो सुभाव केड़ता जीतने कड़वे ना होंदे थे भारत दिच हिंदू धर्म ते रेना ही नहीं सी पतम हो जोना सी कभी संतोग सिंग जी कहें देने चाये जाती एकता अनेकता बिलाये जाती होवत कुचीलता कतेबन कुरान की पाप ही परपक जाते धर्म दसक जाते बरन गरक जाते सहत बिधान की देवी देव देवरे संतोग सिंग दूर होते रीतमित जाती कथा बेदन पुरान की सिरी गुरूगन गोबिन सिंग पावन परमसूर मूरत ना होती जोपे करना निधान की ऐसी बक्षिश भरी मूरती ना हो दी गीता पुराण वेद खतम हो जाने से केवल कुरान रहनी सी जनेव तिलक मंदर ठाकर दौरे खतम हो जाने से ने कोई मस्जिद रहनी सी ये ति धन गुरू गोबिन सिंग जी दी करामात उना दी मेरबाने उना दी कुर्बाने उना दी तपस्या उना दी देन धन गुरू गोबिन सिंग जी महराई दी सम द्रिश्टी नों नहीं देखिया गया क्योंकि ऐसी सुनाया ने ऐसी समझाया ने साहिब केनर कहूं जच गंदरब उरग कहूं बिदेयादल कहूं भै केनर पिसाच कहूं प्रेत हो हे प्रभू किद्रे तु महा कवी हैं किद्रे तु महा संगीतकार बहुत बड़ा संगीतकार वही गल जो गुरु नानी केनर गुरु गुरु गुंस पर हे प्रभु किदरे तुम भूत प्रेत है पिसाच है शरीरी तेरे को नहीं रूप बटक दी पर गेगे कहूं जच गंदरब उरग कहूं बेदे आधर कहूं भै किनर पिसाच कहूं प्रेत हो काहूं हो एके हिंदु आ गायत्री को गुपद जपयो काहूं हो एके तुरका पुकारे बांग देता हो हे प्रभू किदरे तु हिंदु है तुई है और कोई ने तुई है गुफा देच बैठके गायत्री दे मंतरां दा जब प्या करदा है पर हे प्रभू किदरे तुम मुला हैं तुरक हैं मुनारेती चड़के बांग पया देना गुफा देच बैठ के मंतरांदा जब करन वाले हे प्रभू तुई हैं मुनारेती चड़के बांग देन वाले हे प्रभू तुई हैं कहूं को बकाव हो ये पुरान को पड़त मत कत हूं कुरान को निदान जान लेत हो कहूं बेदरीत कहूं तांसम बेपरीत कहूं तरी गुन अतीत कहूं सर गुन समेत हो ये प्रभू मैं देखना किदरे तू पुराना दा पंड़त हैं गया नहीं है, बड़ा गयाता है पर किदरे तू कुरान दा हाफिज है तो ही है, और कुछ नहीं तो ही है इन्हा स्वईयां दी लड़ी वार जे में व्याख्या कीती समा अपने ढंगनाल चला जन्द है एक स्वईया हो रख दें थोड़े समने कबित कहुं गीत के गवईया द्वापुर्दे चली गई बिर्ती धनगुरु गोबिन सिंग ते कहुं गीत के गवईया कहुं बेन के बजईया ए प्रभु किदरे तू मधुरु गीत गानना है ते मुरली वजानना बास्री वजानना धनगुरु गोबिन सिंग निर्टकार हो, किदरे आकार तेरा पुर्षदा बड़ा सोना निर्टकार हैं, बांसरी वजा रहे हैं, गीत गारे हैं, निर्टकर रहे हैं, कहूं बेदबानी, कहूं कोक की कहानी, कहूं राजा, कहूं रानी, कहूं नार के परकार हो, पर हे प्रभु किदरे तु नारी दीतर नहीं है इस्त्री दी तरह है पुर्श दी तरह नहीं है किद्रे बेद बानी विद्यानल भरी होई ग्यानल भरे होई ग्रंथा दियां कहाणियां तू कर रहे हैं पर किद्रे कोक की कहानी अब दी ग्यातली अर्श करा कोका पंडत ने कामसूतर इक ग्रंथ लिखे है उस वकद तो दे कुछ नेतक पुर्षाने, सैने पुर्षाने के असी ये तू की लिख रहे हैं, तू रिशी है, तू संत है, काम ते लिख रहे हैं, उन्हें या कहा, जे कुरोध ते लिखेया जा सकदा है, ते बोलेया भी जा सकदा है, हंकार ते लिखेया जा सकदा है, ते बोलेया भी जा सकता है, मौते लिखेया भी जा सकता है ते बोलेया जा सकता है कामते क्यों नहीं लिखेया जा सकता है ते क्यों नहीं बोलेया जा सकता यह उदी दलिल से आखर जदे भी किदरे मनुख गिरदा है ते उना पंजा करके गिरदा है और जिस करके ज्यादा गिरदा है अदग गिरदा है उदी जानकारी मनुखनों होनी चाहिए दी होनी चाहिए उने इतना वड़ा ग्रंध लखिया कामसूतर और आब सुनके हैरान होगे उस देज़े कुछ पहलू दसम ग्रंध देच मिल देन और गुरु गोविन सिंग जी मह आराज के ने चवी अवतारां दी जो मैं कता लिखी है मैं अनवाद कीता है टीका कीता है ये मेरे अपने ख्याल नहीं दसम कता भागाउत की पाखा करी बनाए और बासना ना है पर अब धर्म जुद के चाहे मेरी कोई वाशना ने बस मैं ते धर्म दा युद करन वाला प् प्राचीन धर्म गरंतां दा ये टीका कीता है अनवाद कीता है टाके मेरे खालसे नो जगत नो पुराणे धर्म दा पुराणे समाज दा पुराणे लोका चाहर दा पता होगे है ग्यान होगे है सहन सरदान दे इंदर रुआया परसराम रोवे घराय शवद है गुरुनानिक देव जीमा इपरसराम कौन सी इंदर कौन सी इजनमेजा कौन सी अजे सरोवे बिखेया खाय ऐसी दरगे मिले सजाय इसारे काउन सन इती पुराण पढ़ने पेनगे पुराण के परसंग पढ़ने पेनगे जानना पेगा बहुत कच्छे दिल दिमाग दे बंदे सिख जगदिच अपने आपनू रेबर मनन लग पेने ओदे नाल सिख धर्म संकीरनों के रहे गए जद कि इस तो वड़ा होर कोई विशाल धर्म नहीं से हिदा सबूत धन गुरुगरन साब जी माराज सारे बगते बैठें बांग देन वाला भी बैठा है ते मुरली दी तान चेड़न वाला भी बैठा है सब कुछ मौजूद है खैर मैं लमकावाना सद्गुर के इनने मेरे ख्याल नहीं ने मैं ठीका कीता है अनवाद कीता है क्यों ब्रामन सिर्फ ब्रामन नो पढ़ांदा सी शूदर नो ने फि ब्रामन जीड़ी विद्या पढ़ांदा सी संस्कृत सी बड़ी बिखम ओ लोग भाशा नहीं रहे गए सी किसे वकद सी किसे वकद सारी संस्कृत बोल दे सन समा देना भाशा मा बदल दियना अच पंजबी दा और रूप भी नहीं रहे गया पंजबी देच बहुत सारे अलफाद होर दे होर आगें एवी मेर्स करते हैं लेंदी पंजाबी चढड़ी पंजाबी अलग अलग है पाकिस्तान देविच पंजाबी बोल देने साड़ी पंजाबी नालो पेन न हो गई है बिल्कुल पेन न हो गई है मैन चंगी तरह याद है श्रुमनी कमेटी ने एक दफ़ा दास दी सेवा लाई ननकाना साब गुर्णाने के देव जी माराज दे गुरुपरुप दे बे उत्थों दी मांगा आई है टीवी ते पराम जाना है पर अर्दू देच कथा करनी है लेक्चर देने है पर तुसी तिन्ने देन गुर्दवार अर्दू जो बोलना ठीक है और उस सेवा में खुशी नाल कबोल की ती मैं कब बड़े दिना बाद सद्गर दे उस पावन अस्तान दे दर्शन नसीब होन के बड़ा बारी कट राय बुलार दी जड़ी संतान भटी खानदान ओवी सारे बैटे सा रातनों भी दास हाजरी प लार दी होर सारे और के लगे रातनों तुसी पंजाबी ची बोले यो एक चंगा रातनों में पंजाबी ची बोले है मेरे कमरे चो मुसल्मान भी रा गया वे यसी ती थानों हाथ जोड के आखे असी अर्जोही की ती इसी पंजाबी ची बोलो तुसी पंजाबी ची नहीं ब पंजाबी बुलता है। किसाधे पले दें नहीं कुछ पे आ। मैं कह ठीक ए फिर मैं उर्दू ची बोलांगा। उर्दू ते तुसी समझ लें दें। लेंदी पंजाबी, पांवे लेंदी पंजाबी मैं बोल सकता ह। उसे इलाके चौआ हैं। पर हुन आयां पंजाब, एक 15 साल हो गए लड़ खड़ा सकता सी मैं इस करके नहीं बोले मैं किदर लफजां दा बेलावज मैं कर सकता है और शुद्धी हो सकती है तो हुण जेडी पंजाबी मेसिज बोले बोलियां ते बदल दियान बाशामा बदल दियाने संस्कृत लोग भाशा नहीं रही सी हाद खड़ा हो गया है ए गुरु गोविन शिंग दे बोल नहीं हो सकते है और कौन दसे कोका पंड़त ठीक कहेंदा है जे कुरोध दे उतार चड़ाव नूँ ब्यान कीता जा सकता है किदरे किदरे कुरोध मनुक नुँ पशु बना देंदा है पागल कर देंदा है जे लो लोब ते मनुक नु कुकर जैसा बना देंदा है कुते जैसा बना देंदा है जिए कुकर हर काया तावे देदिस जाए लोभी जन्त न जाने पाखा बख सब खाया है बयो लोब संग हो रहा लोब मनुक नु हलकाया कुता बना देंदा है हलका कुता अपने मालक नु भी आके रख देंदा है और सीमा तो वद्याओ या काम मनुक नो ब्रश्ट करके दुराचारी बना देंदा है अगर पुर्ष है तो भी बिचारी हो जाएगा अगर इस तरी है तो गनका हो जाएगी वैशिया हो जाएगी गुस्ता की माओ इस दा खुलासा कीता है इस दी वे अख्या कीती है धनगुर गोविन सिंग जी माराज अकाल स्तदिच फर्मान करदेने हे प्रभू कहूं गीत के गवईया कहूं बेन के बजईया कहूं निर्थ के नचैया कहूं नरको आकारो कहूं बेदबानी किदरे थी तु वेदादा पाठ पया करदे ग्यान दे धरम गरंत पया पड़दे कहूं कोक की कहानी किदरे कोक शास्तर पया पड़दे काम सूतर पया पड़दे काम सूतर दी विचार चल रही है किदरे राम दे गीत थे किदरे काम दे गीत पर तो ही है ए प्रभू तो ही है कहूं बेदबानी कहूं कोक की कहानी कहूं राजा कहूं रानी कहूं नार के परकार हो कहूं बेन के बजईया कहूं धेन के चरिया कि तरे गवाँ पे अचार दें सुरी कृषन दी तरफ इशारा द्वापर्दे सद्गुरांदी सुर्थ चली गई कहूं बेन के बजईया कहूं देन के चरया कहूं लाखन लवया कहूं सुंदर कुमार हो सुद्धता की सान हो के संतन के प्रान हो के दाता महादान हो निर्दोखी निरंकार हो ए प्रभू निरंकार तेरे इतने रूप इतने रूप उड़े सोईये में तो नो सुनानदा जाऊ वाँ तेमें इस सारी रात लंग जाएगी मुक्तसर मैर्ज करना समापती करा इस सारे रूप कल गी दर पादशा ब्रियान कर देना अज तक ते आखेया गया है पर मातमा प्रकाश रूप है पर जाब साविच महराज किनने नमव अंधकार ये नमव तोईज तेजे ए प्रकाश दे रूप प्र मातमा तेनों नमसकार करदा पर अंधेरा भी तेरी शक्ती तो बिना Неए हो सकता में इसनों भी मत्वा टेक दा, नमस्कार, इतनी समद्रिष्टी जद भी किसे दा सुने ओया भरोसा बन दा है ते भरोसा भावना बन जान दा है, भगती बन जान दा है, उस समद्रिष्ट हो जान दा है चाओ हिंदू वे चाओ मुसलिम वे चाओ सिक्ख वे समद्रिष्ट हो जाएगा ब्रह्म ग्याने उदी द्रिष्टी समद्रिष्ट हो जाँदी ब्रह्म ग्याने सदा समद्रिष्ट ब्रह्म ग्याने की अमरत द्रिष्ट वो वास्त्विक समद्रिष्ट हो जाँदा सारे नो एको जियां सम बराबर बराबर करके देखन लग पेंदा इसे तरीके नालिक मुस्लम फकीर अमीर खुसरो इंज बियान कर देंदा बे खुदी में हम तो तेरा दर समझ कर जुक गए अब खुदा जाने वो काबा था या बुत खाना ए प्रभु होने तु आप फैसला करो मंदर से के मस्जिद से तेरे गीत हो रहे सन तेरी गल लो रहे से मेरा सिर जुक गए है मैं मत्वा टेक देता है मैं सजदा कर देता है बे खुदी में हम तो तेरा दर समझ कर जुक गए अब खुदा जाने वो काबा था या बुत खाना ये रिशिया नालों घट गल नहीं है ब्रम गयान दी शिकरतानों चूंदी पर धनगुर नानिक देव जी महराजी कहें देने अक्सर भरोसा डोल जान दे इस वसे अरदास है डोलन ते राखो प्रभू नानिक देकर हात अवल ते कोई विरलाई सुन दै स्रोता सुन तो सुने अगर वाकई मन ने मन ले यह सुनिये मनिये नितिकी सुने यह मने यह नितिकी सुने मैं एक दवभ फिर दो रहाऊ खादाओ या भोजन जो सरीर देविचольз रहा जान देएओ ही खोन बनदाए। सुने या गुरू दा बचन जो मन लें देए ओ ही मन दा इस्वा बनदाए वरना नहीं बनदाए। उ भरोसा बन जान देए विश्वास बन जान देए। पर ये मुनुक खत्रे चोवेगा, भरोसा डोल सकता है, विश्वाश डोल सकता है, सुनदार या, मनदार या, ती भरोसा वद्दा गया, वद्दा गया, अगर ये भावना बन गया, भगती बन गया, उन्हे दे सरीर दे टुकडे टुकडे ती हो सकते ने दा भरोसा नहीं डो सकता है इस वासे साहिब के दिन भगत सब तो शिकरते हैं भगत सब तो उच्छा है सद्गुर रहमद करन बक्षिश करन सुन देयां सुन देयां साड़ी ए अवस्ता बनान समा कुछ में ज्यादा लगयां किमा करने कल जमें कुछ सद्गुर देव जी ने बुलाया आखरी इस सर् wooden कीता है धन्युर्भा ग्रुं सावजी महराइं देच अर्दास बिने है सद्गुरु थवाड़ा सुने आया मनन तक पुछावे मनदा द्रिर भडोसा बन जाय, भिश्वास बन जाय तो रिश्वास भकती बन जाय, भावना बन जाय सुनिये, मनिये, मन कीता बाव अंत अंदर दा तीरत है सारे दुख मिट जानें सारे पाप मिट जानें साहिब इस तरह दे निर्मलता पवितरता ते अनन्द आप जिदी जोली जपावन कल दे हाजरी पर के आप दो छुटियां बल चुक दी शमा वाई गरोजी का खाल सा ग्यान दा सागर ग्यान दा सागर